सबको ओम शांति। <clears throat> गुड मॉर्निंग। आज 23 जून 2024 की साकार मुरली है, सॉरी अव्यक्त मुरली है। अव्यक्त BapDada के 19 मार्च 2000 में चले हुए महावाक्य है। वो सीजन का लास्ट टर्न था, Holi थी, तो Holi के ऊपर बाबा ने मुरली चलाई है ना। Holi हंसों की सभा में बाबा आए थे और बाबा ने खास है ना वैल्यूज के ऊपर आज Holi मुरली चलाई है। बाबा ने कहा सच्चाई सफाई का बैलेंस होना चाहिए, निर्माण निर्माण का बैलेंस होना चाहिए, और सेवा करते हैं तो बाबा कहते हैं कि पुण्य का खाता क्यों नहीं जमा होता है, है क्योंकि दुआएं इकट्ठी नहीं होती है। तो बहुत सारी बाबा ने शिक्षा भी दी है, तो बाबा से सुनते हैं। मुरली का सार है, आज 23 तारीख की मॉर्निंग मुरली है। मुरली का सार है निर्माण और निर्माण के बैलेंस में दुआओं का खाता जमा करो। हम निर्माण करते हैं ना, हम नव निर्माण करते हैं, नई दुनिया का निर्माण भगवान ब्रह्मा के द्वारा कर रहे हैं, हम सब ब्राह्मण उसमें मददगार हैं, तो उसके लिए हम सेवा करते हैं ना। तो बाबा कहते हैं जो भी सेवा करते हैं ना उसमें निर्माण रहना चाहिए, निमित्त भाव होना चाहिए। मीन्स बाबा वो कहना चाहते हैं जो करण करावन हर करा रहा है, हम तो हाँ, निमित्त भाव करके सेवा कर रहे हैं, इसलिए हमें कोई मान शान की अपेक्षा नहीं रखनी चाहिए। तो बाबा कहते हैं कि जो भी निर्माणता करते हो उसका और निर्माण होने का बैलेंस होगा तो दुआओं का खाता जमा होगा। तो उसके ऊपर सॉरी उसके ऊपर बहुत अच्छी बाबा ने आज शिक्षा दी है। आज BapDada अपने Holi हैप्पी हंसों की सभा में आए हैं, है ना? चारों ओर Holi हंस दिखाई दे रहे हैं। Holi हंसों की विशेषता को सभी अच्छी तरह से जानते हो।
શું નામ રાખ્યું આપણું?
सदा Holi हैप्पी हंस अर्थात स्वच्छ और साफ दिल, है ना।
બોલો.
बाबा कहते हैं Holi हैप्पी हंस अर्थात सच, स्वच्छ और साफ दिल, है ना। Holi हंस की हमें सबको विशेषता पता है। तो ऐसे Holi हंसों की स्वच्छ और साफ दिल होने के कारण हर शुभ आशाएं सहज पूर्ण होती है। सदा तृप्त आत्मा रहते हैं। श्रेष्ठ संकल्प किया और पूर्ण हुआ, मेहनत नहीं करनी पड़ती है। बाबा कहते क्यों? क्योंकि BapDada को सबसे प्रिय, सबसे समीप साफ दिल प्यारे हैं। तो बाबा कहते हैं कि जो बच्चे साफ दिल है वो बाबा के दिल पे राज करते हैं ना, बाबा के समीप है। इसलिए हमारे जानकी दादी का स्लोगन बन गया था कि सच्चे दिल पर साहब राजी। तो बाबा कहते हैं वो मेहनत मुक्त रहते हैं क्योंकि इजी रहते हैं। साफ दिल सदा BapDada के दिल तक तनसीन, सर्वश्रेष्ठ संकल्प पूर्ण होने के कारण वृत्ति में, दृष्टि में, बोल में, संबंध संपर्क में सरल और स्पष्ट एक समान दिखाई देते हैं। तो उसकी विशेषता क्या है साफ दिल वालों की, बाबा ने बताई।
और सरलता की निशानी है दिल, दिमाग, बोल एक समान, है ना। तो बाबा ने स्वच्छ और सरल दिल दोनों की विशेषता बताई। दिल में एक, बोल में और दूसरा, ये सरलता की निशानी नहीं है। सरल स्वभाव वाले सदा निर्माण चित्त, निरहंकारी, निस्वार्थी होते हैं। तो होली हंस की विशेषता है सरल चित्त, सरल वाणी, सरल वृत्ति और सरल दृष्टि। BapDada इस वर्ष में सभी बच्चों में दो विशेषताएं चलन और चेहरे में देखने चाहते हैं। सभी पूछते हैं ना कि आगे क्या करना है, क्योंकि सीजन का लास्ट टर्न था ना, तो अभी आगे क्या पुरुषार्थ करना है बाबा से पूछते थे। तो बाबा कहते कि इस सीजन के विशेष समाप्ति के बाद क्या करना है, सभी सोचते हो ना आगे क्या होना है, आगे क्या करना है। सेवा के क्षेत्र में तो यथाशक्ति मेजोरिटी ने बहुत अच्छी प्रगति की है, आगे बढ़ रहे हैं। BapDada इस उन्नति के लिए मुबारक भी देते हैं। बाबा कहते हैं बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। देखो तीन दफा बाबा ने कहा है ना कि जो भी सेवा करते हो बहुत अच्छा, बाबा ने मुबारक भी दी। साथ साथ रिजल्ट में एक बात दिखाई दी, क्या वो सुना है? बाबा कहते हैं टीचर सुनाए, डबल फॉरेनर सुनाए, पांडव सुनाए। बाबा ने सबको पूछा हाथ उठाओ तभी सुनाएंगे। देखो कंडीशन की, बाबा भी कितना रमणीकता से कभी कभी बात करते हैं बच्चों से। बाबा कहते हैं हाथ नहीं उठाएंगे नहीं तो नहीं सुनाएंगे। तो सभी ने हाथ उठाया। बाबा कहते हैं बहुत अच्छा। एक बात क्या देखी, क्योंकि आज वतन में BapDada की आपस में रूह रिहान थी, है ना। कैसे रूह रिहान करेंगे? देखो सूक्ष्म वतन में शिव पिता और ब्रह्मा बाबा दादा, तो दोनों की रूह रिहान चली थी। तो क्या रूह रिहान की, बाबा कहते कि कैसे रूह रिहान करेंगे, दोनों कैसे एक दो में रूह रिहान करेंगे, है ना। क्योंकि एक सूक्ष्म शरीर में दो आत्मा है, तो एक शरीर में दो आत्मा कैसे बात करेगी, कैसे रूह रिहान करेगी। जैसे यहाँ इस दुनिया में आप लोग मोनो एक्टिंग करते हो ना, है ना, मूंगी जैसे जिसको बोलने का नहीं, एक्सप्रेशन से हम बात करते हैं, इशारों से बात करते हैं। तो है ना, शुरू में पहले ऐसे ही फिल्म बनती थी और फिर आवाज वाली बनना शुरू की। तो बहुत अच्छी अच्छी करते हो। तो आप लोगों की साकारी दुनिया में तो एक आत्मा दो पार्ट बजाती है और BapDada दो आत्माएं एक शरीर है। फर्क हुआ ना बाबा कहते हैं। तो बहुत मजे की बात होती है। और बाबा ने क्या, क्या बातें की, बाबा भी सुनाएंगे। तो आज वतन में BapDada की रूह रिहान चली किस बात पर? आप सब जानते हो कि ब्रह्मा बाप को उमंग होता है, जानते हो ना अच्छी तरह से। ब्रह्मा बाप का उमंग था कि जल्दी से जल्दी हो, तो शिव बाप ने कहा ब्रह्मा बाप को कि विनाश का परिवर्तन करना तो एक ताली भी नहीं, चपटी माना चुटकी बजाने की बात है। लेकिन आप पहले 108 नहीं, बाबा कहते आधी माला बना कर दो, है ना, ऐसा बोला ब्रह्मा बाबा को। तो ब्रह्मा बाप ने क्या उत्तर दिया होगा बताओ? बाबा कहते तैयार हो रहे हैं। अच्छा, आधी माला भी तैयार नहीं हुई है, बाबा पूछ रहे। पूरी माला की तो बात छोड़ो, आधी माला तैयार हुई है? तो सभी हंस रहे हैं। बाबा कहते हैं हंसना माना कुछ तो है। तो बोलते हैं आधी माला तैयार है, वह एक हाथ उठाओ, और तैयार हुई है, और तैयार हुई है बहुत थोड़े हैं जिसने उसमें हाथ उठाया। तो जो समझते हैं कि हो रही है, बाबा कहते हैं वो हाथ उठाओ। मेजोरिटी मेजोरिटी कहते हैं कि हो रही है और माइनॉरिटी कहते हैं कि हो गई है। बाबा कहते हैं कि जिन्होंने हाथ उठाया है कि तैयार हुई है, है ना, उनको BapDada कहते हैं कि आप नाम लिखकर देना। वो माइनॉरिटी में है, लेकिन बाबा कहते हैं आप नाम लिख के दो जिसने उसमें हाथ उठाया है। अच्छी बात है ना, BapDada ही देखेंगे, बाबा कहते और कोई नहीं देखेंगे, बंद होगा, आप चिट्ठी कर लिख के बंद करके देना। BapDada देखेंगे कि ऐसे अच्छे उम्मीदवार रत्न कौन कौन है। BapDada भी समझते हैं कि होने चाहिए, ऐसे ही रत्न होने चाहिए। तो इनसे नाम लेना, इनका फोटो निकालना है ना, जिन्होंने ऐसा लिख के हाथ खड़ा किया है ना, तो वो अपना नाम लिख के दे चिट्ठी में। फिर बाबा कहते हैं उनका फोटो भी निकालो। तो ब्रह्मा बाप ने क्या जवाब दिया? आप सबने तो अच्छे अच्छे जवाब दिए। ब्रह्मा बाप ने कहा तो बस सिर्फ इतनी देरी है, जो आप चपटी बजाएंगे वो तैयार हो जाएंगे। तो अच्छी बात हुई ना। तो शिव बाप ने कहा अच्छा सारी माला तैयार है, आधी माला का तो जवाब मिला है ना कि हुई है। सारी माला के लिए पूछा बाबा ने, उसमें कहा थोड़ा टाइम चाहिए। तो ये रूह रिहान चली कि बाबा कहते क्यों थोड़ा टाइम चाहिए, रूह रिहान में तो प्रश्न उत्तर ही चलता है ना, तो क्यों थोड़ा टाइम चाहिए, इसलिए बाबा प्रश्न उत्तर कर रहे हैं आज। तो कौन सी का विशेष कमी है जिसके कारण आधी माला भी रुकी हुई है? तो चारों ओर के बच्चे, बाबा कहते हर एरिया, फिर बाबा कहते एरिया के इमर्ज करते गए है ना, जैसे कि आपके जोन है ना, तो बाबा कहते ऐसे ही एक एक जोन नहीं, क्योंकि जोन तो बहुत बहुत बड़े हैं ना, क्योंकि कुछ स्टेट को मिला के एक जोन बनाया था इंडिया में, तो बाबा कहते जोन तो बहुत बड़े हैं, तो एक एक विशेष शहर को इमर्ज करते गए। देखो बाबा ने क्या चेकिंग किया, एक एक शहर को इमर्ज करते गए और सबके चेहरे भी देखते गए। देखो एक एक हाँ, बाबा के बच्चे, ब्राह्मण बच्चे को भी देखते गए और देखते देखते ब्रह्मा बाप ने कहा कि एक विशेषता अभी जल्दी से जल्दी सभी बच्चे धारण कर लेंगे तो माला तैयार हो जाएगी। देखो ब्रह्मा बाबा हमारी तरफ से ये गारंटी करते हैं शिव बाबा को, कमी क्या है वो बताते हैं। कौन सी विशेषता? तो यही कहा कि जितनी सर्विस में उन्नति की है, सर्विस करते हुए आगे बढ़े हैं, आ, अच्छे आगे बढ़े हैं, लेकिन एक बात का बैलेंस कम है, वो यही बात कि निर्माण करने में तो अच्छे आगे बढ़ गए हैं, है ना, स्थापना का काम constructive वर्क तो अच्छा करते हैं, है ना, निर्माण के साथ निर्माण, तो वह है निर्माण और वह है निर्माण। बाबा कहते हैं मात्रा का ही अंतर है, लेकिन निर्माण और निर्माण दोनों के बैलेंस में अंतर है। अंतर क्यों है अभी बाबा वो बताते हैं कि सेवा की उन्नति में निर्माणता के बजाय कहाँ कहाँ कब कब स्व अभिमान भी मिक्स हो जाता है, है ना। जितना सेवा में आगे बढ़ते हैं उतना ही वृत्ति में, दृष्टि में, बोल में, चाल में निर्माणता, निर्माणता दिखाई दे, है ना, निर्माणता, इस बैलेंस की कमी अभी बहुत आवश्यक है। अभी तक जो सभी संबंध संपर्क वालों से ब्लेसिंग मिलनी चाहिए वो ब्लेसिंग नहीं मिलती। तो बाबा वो कहना चाहते हैं कि आप सेवा तो करते हो, है ना, कम नई नव निर्माण का कार्य तो करते हो, नई दुनिया बनाने का, आत्माओं को परिवर्तन करने का काम तो करते हो, लेकिन निर्माण नहीं है ना, क्योंकि थोड़ा देह अभिमान आ जाते हैं, थोड़ी मान की अपेक्षा रह जाती है, सूक्ष्म में कुछ चाहिए बाबा कहते हैं। तो इसलिए लोगों की, परिवार की संबंध संपर्क वाले की ब्लेसिंग नहीं मिलती है। और पुरुषार्थ कोई कितना भी करता है, बाबा कहते हैं अच्छा है, लेकिन पुरुषार्थ के साथ अगर दुआओं का खाता जमा नहीं है तो दातापन की स्टेज, रहम दिल बनने की स्टेज की अनुभूति नहीं होगी। इसलिए आवश्यक है स्वपुरुषार्थ और साथ साथ BapDada और परिवार के छोटे बड़ों की दुआएं। तो पहले बाबा की दुआएं भी चाहिए, फिर परिवार की भी चाहिए, वरना निमित्त होकर के हम सेवा करेंगे, करवानहार बाबा करा रहा है, हम निमित्त, क्योंकि साकार माध्यम है ना, बाबा तो निराकार है, हमारे द्वारा ही सब कुछ कराएंगे। तो इसलिए हम, हम तो बाबा को खाली इंस्ट्रूमेंट दिया है, बस वो निमित्त भाव होगा तो दुआएं मिलेगी। तो ये दुआएं जो है ये पुण्य का खाता जमा करना है, ये मार्क्स में एडिशन होती है। कितनी भी सर्विस करो, बाबा कहते हैं अपनी सर्विस को धुन में आगे लेते चलो, लेकिन BapDada सभी बच्चों में ये विशेषता देखने चाहते हैं कि सेवा के साथ निर्माणता, मिलनसार वगैरह वगैरह जो भी वर्च्यूज है वो होना चाहिए। तो ये पुण्य का खाता जमा होना बहुत बहुत आवश्यक है।
फिर नहीं कहना कि मैंने तो बहुत सर्विस की, मैंने तो ये किया, मैंने तो ये किया, मैंने तो ये किया। देखो बाबा तीन दफा बाबा ने कहा, लेकिन नंबर पीछे क्यों? इसलिए BapDada पहले से ही इशारा देते हैं कि वर्तमान समय ये पुण्य का खाता बहुत बहुत जमा करो। ऐसे नहीं सोचो ये तो है ही ऐसा, ये तो बदलता नहीं है। जब प्रकृति को बदल सकते हो, बाबा कहते हैं एडजस्ट करेंगे ना प्रकृति को, तो क्या ब्राह्मण आत्मा को एडजस्ट नहीं कर सकते हो? अगेंस्ट को बाबा कहते हैं एडजस्ट करो, है ना। जो साथ में है उसको तो एडजस्ट समान को तो कर सकते हैं, लेकिन जो अपोजिशन वाले हैं, हमारे अगेंस्ट में है, बाबा कहते हैं उनको एडजस्ट करो। ये है निर्माण और निर्माण का बैलेंस। तो बाबा कितना सूक्ष्मता में अभी ले जाते हैं। बाबा कहते हैं निर्माण भी करना है और फिर हमें निर्माण भी रहना है, दोनों का बैलेंस। तो सुना, लास्ट में होमवर्क तो देंगे ना बाबा कहते हैं, क्योंकि सीजन का अंतिम टर्न था, तो फिर नेक्स्ट ईयर के में छः महीने के लिए बाबा होमवर्क देते हैं, तो कुछ तो होमवर्क मिलेगा ना। तो BapDada आने वाले सीजन में आएगा, लेकिन कंडीशन डालेगा बाबा। देखो साकार का पार्ट भी चला, बाबा कहते हैं ना, ब्रह्मा बाबा थे तो साकार का पार्ट चला, अव्यक्त पार्ट भी चला, है ना, 69 से 2000 मार्च तक का चला। इतना समय अव्यक्त पार्ट चलने का स्वप्न में भी नहीं था, तो दोनों पार्ट ड्रामा अनुसार चले। अब कोई तो कंडीशन डालनी पड़ेगी या नहीं? बाबा कहते हैं क्या राय है, क्या ऐसे ही चलता रहेगा? <laughs> बाबा कहते हैं क्यों, है ना, संगम को कितना बड़ा करना है। आज वतन में प्रोग्राम भी पूछा तो BapDada की रूहान में ये भी चला कि ड्रामा का पार्ट कब तक, क्या कोई डेट है? देहरादून की प्रेम बेन से बाबा ने बात की कि जन्मपत्री सुनाओ कब तक। अभी एक क्वेश्चन उठा है कि कब तक, तो लेकिन बाबा कहते हैं लेकिन के लिए छह मास तो है ही ना, है ना, कुछ लेकिन वगैरह बोलना शुरू किया होगा, तो बाबा कहते हैं उसके लिए छह मास तो है ही ना, छह मास के बाद ही दूसरी सीजन शुरू होती है। तो BapDada रिजल्ट देखने चाहते हैं। बाबा जब अक्टूबर में सीजन शुरू होगी तो बाबा रिजल्ट देखना चाहते हैं कि निर्माणता के साथ निर्माण होना भी जरूरी है, तो वो बैलेंस करना बाबा देखना चाहते हैं। बाबा कहते हैं वो कैसे हो सकता है? दिल साफ, कोई भी दिल में पुराने संस्कार का अभिमान अपमान की महसूसता का दाग नहीं हो। और बाबा आज बहुत खुश है, बाबा ने बहुत अच्छी बात की। बाबा कहते हैं BapDada के पास भी दिल का चित्र निकालने की मशीनरी है ना। दुनिया में तो मनुष्य का एक्सरे निकालते हैं बॉडी का, लेकिन बाबा कहते हैं अंदर दिल में जो है ना क्या चलता है उसकी भी फोटो बाबा निकाल सकते हैं। यहाँ एक्सरे में तो ये स्थूल दिल दिखाई देता है ना, तो वतन में दिल का चित्र बहुत स्पष्ट दिखाई देता है। कई प्रकार के छोटे बड़े दाग ढीले है ना, बाबा कहते हैं स्पष्ट दिखाई देते हैं।
आज Holi मनाने आए हो ना, तो लास्ट टर्न होने के कारण पहले होमवर्क बता दिया, लेकिन Holi का अर्थ औरों को भी सुनाते हो कि Holi मनाना अर्थात बीती सो बीती करना है ना। Holi जो बात हो गई उसको भूल जाने का, फुल स्टॉप। और Holi मनाना अर्थात दिल में कोई भी छोटा बड़ा दाग नहीं रहना, बिल्कुल साफ दिल है ना, सर्व प्राप्ति संपन्न। जो भी अंदर में दाग है उसको खत्म करो। तो Holi में वही सब कूड़ा कचरा वगैरह मीन्स वही चीज डालते हैं ना, जलाते हैं। तो बाबा कहते कि BapDada ने पहले भी सुनाया है कि BapDada का बच्चों से प्यार होने के कारण एक बात अच्छी नहीं लगती है। कौन सी? वो है मेहनत बहुत करते हैं। अगर दिल साफ हो जाए तो मेहनत नहीं, दिलाराम दिल में समाया रहेगा और आप दिलाराम के दिल में समाये हुए रहेंगे। दिल में बाप समाया हुआ है तो किसी भी रूप की माया, चाहे सूक्ष्म रूप हो, चाहे रॉयल रूप हो, चाहे मोटा रूप हो, किसी भी रूप से माया आ नहीं सकती, है ना। हमारे दिल में बाबा समाया होगा तो माया की ताकत नहीं। बाबा कहते हैं स्वप्न मात्र संकल्प मात्र भी माया आ नहीं सकती, तो मेहनत मुक्त हो जाएंगे ना। तो BapDada मनसा में भी मेहनत मुक्त देखना चाहते हैं। बाबा कहते हैं मन भी साफ होना चाहिए, दिल तो हाँ, क्लियर होना चाहिए, लेकिन मन भी, तो मेहनत से मुक्त होंगे। मेहनत मुक्त ही जीवन मुक्त का अनुभव कर सकते हैं। बाबा कहते हैं अभी यहाँ संगम युग में हमें जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव करना है। मीन्स हमें माया भी बांध नहीं सके, हमारे कर्म भी बांध नहीं सके, हमारी कर्मेंद्रियां भी बांध नहीं सके, ना कोई संबंध हमें है ना जैसे संबंधियों के बांध सके। तो हम सबसे फ्री है ना, मुक्त जीवन है वो अभी यहाँ महसूस करना है। तो Holi मनाना माना मेहनत मुक्त, जीवन मुक्त अनुभूति में रहना। तो अब BapDada मनसा शक्ति द्वारा सेवा को शक्तिशाली बनाने चाहते हैं। वाणी द्वारा सेवा चलती रही बाबा के है और चलती रहेगी, लेकिन इसमें समय लगता है ना, वाणी की सेवा में टाइम लगता है। समय कम है, सेवा अभी भी बहुत है। रिजल्ट आप सबने सुनाई, अभी तक 108 की माला भी निकाल नहीं सकते हैं ना, 2000 की बात है। 16,000 9 लाख बाबा कहते ये तो बहुत दूर हो गए है ना, क्योंकि 16,108 की माला भी बनानी है और फर्स्ट गद्दी में 9 लाख आत्मा चाहिए, नहीं तो जाके राज्य किसके ऊपर करेंगे। और ये 9 लाख आत्मा ही मुख्य है। जो ये हाँ कहते हैं 9 लाख तारे हम आसमान में कहते हैं, वो हमारी ही यादगार है, वही ग्रह नक्षत्र है, है ना, वही कहते हैं कुलदेव कुलदेविया है। तो फिर वो 9 लाख आत्मा सतो प्रधान आत्मा पहली गद्दी के लायक बनानी है बाप समान। तो इसके लिए फास्ट विधि चाहिए। पहले अपनी मनसा को श्रेष्ठ स्वच्छ बनाओ, एक सेकंड भी व्यर्थ नहीं जाए, है ना। जो भी है मन का कारण है ना, मन में ही इतना मैल भरा रहता है, अच्छी सोच ही नहीं चलती है।
तो बाबा कहते हैं अभी तक मेजोरिटी के वेस्ट संकल्प की परसेंटेज रही हुई है, अशुद्ध नहीं लेकिन वेस्ट है, इसलिए मनसा सेवा फास्ट गति से नहीं हो सकती। अभी Holi मनाना अर्थात मनसा को व्यर्थ से भी Holi मनाना। तो बाबा कहते Holi मनाई, मनाना अर्थात बनना है। दुनिया वाले तो भिन्न भिन्न रंगों से Holi मनाते हैं, लेकिन BapDada सब बच्चों के ऊपर दिव्य गुणों के, दिव्य शक्तियों के ज्ञान गुलाब के रंग डालते हैं। आत्मा के सात रंग है, है ना, जैसे वो इंद्रधनुष में भी सात रंग बताते हैं, सूर्य की किरणें भी आती है तो सात रंग की होती है, सीक्वेंस में होती है। तो सातों रंग हमारे बॉडी में भी हमारी हर शक्तियों को उसी के अनुसार एक्टिवेट करते हैं। हमारी हर ग्रंथियाँ, हमारी हर सिस्टम, हमारे हर सब ऑर्गन्स वो भी रंगों के साथ जुड़े हुए हैं। तो है ना, रंगों का वो, वो लोग स्थूल रंग करते हैं और बाबा देखो हमें रूहानी रंग से रंगते हैं कि हमारे दिव्य गुण, दिव्य शक्तियों के लाल गुलाल के रंग बाबा हमारे ऊपर डाल रहे हैं। तो आज वतन में और भी समाचार था। एक तो बाबा कहते सुनाया रूह रिहान का, दूसरा ये था कि जो भी आपके अच्छे अच्छे सेवा साथी एडवांस पार्टी में गए हैं ना, उन्हों का आज वतन में Holi मनाने का दिन था। तो एक तो BapDada ने रूह रिहान की सेवा समाचार बताया, फिर दूसरा एडवांस पार्टी वालों ने Holi मनाई। तो आप सबको भी जब कोई मौका होता है तो याद तो आती है ना, तो अपनी दादियों की, सखियों की, पांडवों की याद तो आती है ना। हाँ, बाबा कहते तो मीन्स जो कर्मातीत होकर के गए हैं, तो बहुत बड़ा ग्रुप हो गया है एडवांस पार्टी का, अगर नाम निकालो तो बहुत है। तो वतन में आज सब प्रकार की आत्माएं Holi मनाने आई थी। अभी अपने सभी अपने अपने पुरुषार्थ की प्रारब्ध प्रमाण भिन्न भिन्न पार्ट बजा रहे हैं। देखो बाबा बहुत सूक्ष्म सूक्ष्म बात करते हैं, एडवांस पार्टी के बारे में बताते हैं। सभी अपने अपने पुरुषार्थ की प्रारब्ध, यानी एडवांस पार्टी में संगम युग के पुरुषार्थ की प्रारब्ध है वहाँ, उसके अनुसार नव दुनिया का नव निर्माण करने का जो पार्ट है वहाँ, तो वो भिन्न भिन्न पार्ट बजा रहे हैं। एडवांस पार्टी का पार्ट अभी तक गुप्त है ना, बाबा ने बताया नहीं है। हमारी मम्मा की यादगार है ना, सरस्वती को गुप्त नदी, इसी के लिए ही तो बताते हैं भक्ति मार्ग में। आप सोचते हो ना क्या कर रहे हैं, वह आप लोगों का आह्वान कर रहे हैं कि संपूर्ण बन दिव्य जन्म द्वारा नई दुनिया के निमित्त बनो। सभी अपने पार्ट में खुश है। ये स्मृति नहीं है कि हम संगम युग से आए हैं, यानी एडवांस पार्टी को वो स्मृति नहीं है कि हम संगम युग से ब्राह्मण होकर के आए हैं, लेकिन उन्हों में दिव्यता है, पवित्रता है, परमात्मा लगन है, लेकिन ज्ञान क्लियर इमर्ज नहीं है वहाँ एडवांस पार्टी को।
न्यारापन है, लेकिन अगर ज्ञान इमर्ज हो जाए तो सभी भाग करके मधुबन में तो आ ही आ जाए ना, बाबा कहते हैं। इसलिए ड्रामा भी कैसा है, यहाँ जो भी है ना धारण किया है दिव्यता को, पवित्रता को, बाबा का प्यार, तो वो संस्कार उनके साथ है, लेकिन क्लियर इमर्ज नहीं होता है, लेकिन न्यारापन जरूर है और सेवा भी कर रहे हैं। बाबा कहते हैं यदि वो इमर्ज हो जाए तो पता चल जाए ना कि हम ब्राह्मण थे, लेकिन इन्हों का पार्ट न्यारा है। ज्ञान की शक्ति है, बाबा कहते हैं ना, उन्होंने ज्ञान मर्ज हो गया है, लेकिन ज्ञान की शक्ति है, अभी शक्ति कम नहीं हुई है। निरंतर मर्यादा पूर्वक घर का वातावरण, माँ बाप की संतुष्टता और स्थूल साधन भी सब प्राप्त है, है ना। देखो वो कहाँ वहाँ कैसे है ना बाबा, वो सब वर्णन करते हैं, कहाँ है बाबा वो नहीं बताएंगे। मर्यादा में बहुत पक्के हैं, नंबरवार तो है बाबा कहते हैं वो भी, लेकिन विशेष आत्माएं पक्के हैं। महसूस करते हैं कि हमारा पूर्वजन्म और पुनः पुनर्जन्म महान रहा है और रहेगा। फीचर्स भी सभी के मेजोरिटी एक रॉयल फैमिली की तृप्त आत्माएं, भरपूर आत्माएं, हर्षित आत्माएं और दिव्य गुण संपन्न आत्माएं दिखाई देते हैं। देखो विजुलाइज कीजिए, बाबा एडवांस पार्टी का डिस्क्रिप्शन हमें पूरा दे रहे हैं। ये तो हुई उन्हों की हिस्ट्री बाबा कहते हैं, लेकिन वतन में क्या हुआ, Holi कैसे मनाई एडवांस पार्टी ने, आप लोगों ने देखा होगा कि Holi में भिन्न भिन्न रंगों के सूखे रंग थालियां भरकर रखते हैं, तो वतन में भी जैसे सूखा रंग होता है ना, ऐसे बहुत महीन चमकते हुए हीरे थे, है ना, रंग बिरंगी हीरे थे, लेकिन बोझ वाले नहीं थे। जैसे रंग को हाथ में उठाओ हल्का होता है ना, ऐसे भिन्न भिन्न रंग के हीरो की थालियां भरी हुई थी। तो जब सब आ गए तो वतन में स्वरूप कौन सा होता है जानते हो ना, बाबा कहते लाइट का ही होता है ना, क्योंकि वहां फरिश्ता रूप है तो लाइट की बॉडी है। देखा है ना, तो लाइट को प्रकाशमयी काया तो पहले ही चमकती रहती है, है ना, प्रकाशमयी काया है फरिश्तों की, तो बाबा कहते हैं वो सूक्ष्म शरीर चमकता है, है ना, क्योंकि आत्मा ने अपनी एनर्जी से, पवित्रता के पावर से वो बनाया है, पावरफुल चमकीला। तो BapDada ने सभी को अपने संगम युगी शरीर में इमर्ज किया। देखो जब संगम युगी शरीर में इमर्ज हुए तो एक दो में बहुत मिलन मनाने लगे ना, दादियां एक दूसरे को मिलेगी, है ना, भाई लोग भी मिलेंगे, क्योंकि बहुत सारे भाई लोग भी गए हैं, तो सब एक दूसरे को मिलन मनाने लगे। एडवांस पार्टी के जन्म की बातें ही भूल गए और संगम की बातें इमर्ज हो गई। तो आप समझते हो कि संगम युग की बातें जब एक दो में करते हैं तो कितनी खुशी में आ जाते हैं। बहुत खुशी में एक दो से लेन देन कर रहे थे, है ना, हमारे सामने सीन आ गई ना। BapDada ने भी देखा कि ये बड़े मौज में आ गए हैं, तो मिलन मिलने दो इन्हों को।
आपस में अपने जीवन की बहुत सी कहानियां एक दो को सुना रहे थे। बाबा ने ऐसा कहा, बाबा ने ऐसे मेरे से प्यार किया, शिक्षा दी, बाबा ऐसे कहता है, बाबा बाबा, है ना, बाबा बाबा ही था। कुछ समय के बाद क्या हुआ कि सबके संस्कारों का तो आपको पता है, तो सबसे रमणीक कौन थी इस ग्रुप में? तो बताया कि दादी और चंद्रमणि, दीदी और चंद्रमणि दादी मीन्स मनमोहिनी दीदी और चंद्रमणि दादी, जिसको बाबा पंजाब की शेरनी कहते थे ना, वो टीचर थी बीके की। तो सदा दीदी पहले उठी, मनमोहिनी दीदी, और चंद्रमणि दादी का हाथ पकड़ा और रास शुरू कर दी। और दीदी जैसे यहाँ नशे में चली आती थी ना, वैसे नशे में खूब रास किया। मम्मा को बीच में ठहराया, है ना, खड़ा किया मम्मा को, और उसके आसपास में और सर्किल लगाया। एक दो को आंख मिचोली की, बहुत खेला। और BapDada भी देख देख बहुत मुस्कुरा रहे थे। देखो हमारे यहाँ सामने भी सीन जैसे कहीं मर्ज हो गई। Holi मनाने आए तो खेले भी ना। उस समय के बाद सभी BapDada की बाहों में समा गए और सब एकदम लवलीन हो गए। और उसके बाद फिर BapDada ने सबके ऊपर भिन्न भिन्न रंगों के जो हीरे थे, बहुत महीन थे, जैसे किसी चीज का चूरा होता है ना, छोटा सा पार्टिकल, ऐसे थे, लेकिन चमक बहुत थी। तो BapDada ने सबके ऊपर डाला तो चमकती हुई बॉडी थी ना, तो ऊपर उसके ऊपर ये भिन्न भिन्न रंग के हीरे पड़ने से बहुत सभी जैसे सज गए, है ना। चमकती बॉडी वस्त्र और उसके ऊपर कलरिंग डॉट डॉट डॉट, तो सब सज गए, लाल पीला हरा वगैरह सातों रंग। तो सात रंग कहते हैं ना, तो सात ही रंग थे, तो बहुत सभी ऐसे चमक गए। तो सतयुग में भी ऐसी ड्रेस नहीं होगी बाबा कहते, सब मौज में तो थे ही। फिर एक दो को भी डालने लगे, क्या हीरा कलर मीन्स हीरा। रमणीक बनने बहने भी तो बहुत थी ना, तो बहुत बहुत मौज मनाई। और मौज के बाद क्या होता है, BapDada ने इन एडवांस सबको भोग खिलाया ना। अब तो कल भोग लगाएंगे ना, क्योंकि Holi के दूसरे दिन भोग लगता है बाबा को, है ना? Holi के दिन जलाना, दूसरे दिन मनाना, तो भोग लगता है। तो बाबा के कल भोग लगाएंगे ना, लेकिन BapDada ने मधुबन का संगम युग का भिन्न भिन्न भोग सबको खिलाया। और उसमें विशेष Holi का भोग, भोग कौन सा होता है, तो किसी ने बोला घेवर और जलेबी। तो आप लोग गुलाब का फूल भी तलते हैं ना, तो वैरायटी संगम युग के ही भोग खिलाए। आपसे पहले भोग उन्होंने ले लिया है, आपको तो कल मिलेगा। बाबा कहते हैं अच्छा, मतलब तो बहुत मनाया है ना, नाचा गाया सभी ने मिलके वाह बाबा मेरा बाबा मीठा बाबा के गीत गाए।
तो नाचा, गाया, खाया और लास्ट क्या होता है? बाबा कहते हैं बधाई और विदाई। तो आपने भी मनाया कि सिर्फ सुना, है ना? है ना, हम लोग ने भी तो मनाया ना डांस पार्टी के साथ, मजा आता था। लेकिन पहले अभी फरिश्ता बन प्रकाशमय काया वाले बन जाओ। बाबा कहते वो तो बन गए, हमको अभी बनना है। बन सकते हो या नहीं? मोटा शरीर है बाबा कहते हैं, नहीं, सेकंड में चमकता हुआ डबल लाइट का स्वरूप बन जाओ। बन सकते हो बिल्कुल फरिश्ता। BapDada ने सभी को फिर ड्रिल कराई अपने ऊपर। बाबा कहते हैं अभी अपने ऊपर भिन्न भिन्न रंगों के चमकते हुए हीरे सूक्ष्म शरीर पर डालो और सदा ऐसे दिव्य गुणों के रंग, शक्तियों के रंग, ज्ञान के रंग से स्वयं को रंगते रहो। और सबसे बड़ा रंग BapDada के संग के रंग में सदा रंगे रहो। ऐसे अमर भव। अच्छा देखो बाबा ने अमर भव का वरदान दे दिया। ऐसे देश विदेश के फरिश्ते स्वरूप बच्चों को, सदा साफ दिल प्राप्ति संपन्न बच्चों को सच्ची Holi मनाना अर्थात अर्थ सहित चित्र प्रत्यक्ष रूप में लाने वाले बच्चों को, सदा निर्माण और निर्माण का बैलेंस रखने वाले बच्चों को, सदा दुआओं के पुण्य का खाता जमा करने वाले बच्चों को बहुत बहुत पदम गुणा याद प्यार और namaste. आज बाबा ने लास्ट सो फर्स्ट गए है ना, मुरली का एसेंस बाबा ने बताया, तो ऐसे सारे मुरली का सार बता दिया। वरदान है मधुरता द्वारा बाप की समीपता का साक्षात्कार कराने वाले महान आत्मा भव। देखो वरदान में भी बाबा ने गुण को कवर किया, मधुरता। तो जिन बच्चों के संकल्प में भी मधुरता, बोल में भी मधुरता और कर्म में भी मधुरता है, वही बाप के समीप है। तो सब चिंतन करना, संकल्प में मधुरता कैसे आ सकती है। इसलिए बाप भी उन्हें रोज कहते हैं मीठे मीठे बच्चे, और बच्चे भी रिस्पॉन्ड देते हैं मीठे मीठे बाबा। तो ये रोज का मधुर बोल मधुरता संपन्न बना देता है। बाबा कहते जैसा सोचेंगे वैसा बोलेंगे वैसा करेंगे वैसा बन जाएंगे। इसलिए मधुरता का गुण हमें अपनाना है। बाबा ने वरदान दे दिया आज। तो ऐसे मधुरता को प्रत्यक्ष करने वाली श्रेष्ठ आत्माएं ही महान है। मधुरता ही महानता है। मधुरता नहीं तो महानता का अनुभव नहीं होता। इसलिए बहुत स्वीट रहना है, सबके साथ स्वीट बन करके व्यवहार में आना है। वही बाबा कहते हैं प्रैक्टिकल जीवन से हमें सबको मधुरता के गुण का दान करना है। स्लोगन है आज के लिए, कोई भी कार्य डबल लाइट बनकर करो तो मनोरंजन का अनुभव करेंगे। डबल लाइट, मैं आत्मा भी लाइट है ना, मैं भी प्रकाश हूँ।
और बोझ से भी हल्के, लाइट, है ना। और हमारा सूक्ष्म शरीर भी लाइट, उसी सेंस में भी आत्मा भी लाइट, क्योंकि स्टार है, चमकता सितारा। और मेरा सूक्ष्म शरीर भी फरिश्ता, मैं फरिश्ता हूँ ना, डबल लाइट शरीरधारी है, सूक्ष्म शरीर भी चमकता हुआ बॉडी, उसी सेंस में भी डबल लाइट। तो बाबा कहते हैं स्थिति भी डबल लाइट बनाओ है ना, तो मेहनत मुक्त हो जाएंगे और फिर मनोरंजन का अनुभव करेंगे। तो बाबा ने बहुत अच्छी वाणी Holi के ऊपर चलाई और आधे साल, अ, छह महीने के लिए बाबा ने होमवर्क दे दिया। तो अभी बाबा को हम याद करेंगे, थैंक्स करेंगे दो मिनट योग करके।